हिंदुस्तानी रिपोर्टर के साथ जूटने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाईए पास साल की बच्ची से रेप करने के मामले में आरोपी को हुई फासी की सजा अस्तलाम वालेकूम हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है मैं हिंदुस्तानी रिपोर्टर से सभिया हुसेन शेख आज हम बताने जा रहे हैं राजिस्तान में अलवर जिले के बहरोड इलाके में रेवली गाउ की घटना के बारे में जहां चार साल पहले एक फरवरी 2015 को राजकुमार उफ धर्मेंद्र नामक युवक ने अपने ही पडोस में रहने वाली पास साल की बच्ची को चौकलेट देने का लालस दे कर सुंसान जगा पर ले जाकर बलतकार किया उसके बाद उसके सर पर पत्थर मार कर उसकी हत्या कर दी इस मामले में बैरोट ठाना पुलिस ने आरोपी राजकुमार के खिलाब आईपीसी की धारा 363, 365, 201, 376, 302 और पोस्को एक लगा कर चार्ट शिट दाखिल की जिसकी कारवाई लगातार जारी रही और चार साल बाद 12 जुन 2019 को विशेश जज अजेश शर्मव पोकसो कोट ने आरोपी राजकुमार को बलतकार और हत्या का दोशी माना और इस अपरात को रेयरिस्ट OF रेयर की कैटेगिरी में रखते हुए उसे आईपीसी की धारा 376 में उमर के धारा 302 में फासी की सजा सुनाई है ये थी हमारे आज की राजिस्तान में बलतकारी को फासी की सजा देने की जानकारी देने वाली खबर जल्द ही हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ